हेलो दोस्तों, MeTech में आपका स्वागत है। दोस्तों आ, मेरे पास ये दो मॉडल्स हैं, जो एक है वाई का ऑनर है सिक्स एक्स है, आप देख रहे होंगे वाई का Honor 6x है। और जो दूसरा मॉडल है आपको दिख रहा होगा वो ये है, पहला जो मॉडल है वो वाई का Honor 6x है, आप देख सकते हैं। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है मेटल बॉडी पे है ये बैक साइड से। और जो दूसरा है ये है Moto g4 plus, ये भी बहुत पॉपुलर सेट है, ये भी मार्केट में बहुत बिका है। और तो मैं दोस्तों अभी इस वीडियो में मैं आपको दोनों का जो भी कैमरा है, दोनों के कैमरे की क्वालिटी मैं आपको टेस्ट कराऊंगा और बताऊंगा कौन सा कैमरा इसमें अच्छा है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं ये बता दूं कि जो भी मेरे दोस्त हैं जो पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करिएगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो के नीचे बटन होगा सब्सक्राइब का, तो सब्सक्राइब करिएगा। तो आप देख रहे हैं ये दो मोबाइल है, राइट साइड में Moto g4 plus है और लेफ़्ट साइड में है ऑनर का सिक्स एक्स है, वाई का Honor 6x। जो ये अब अभी मैं कैमरे की बात कर दूं तो Honor 6x की जो इसकी जो रियर कैमरा है वो 12 मेगापिक्सल का है और 2 मेगापिक्सल का है, मतलब डुअल कैमरा लगा हुआ है 12 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का। और Moto g4 plus में 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। तो और फ्रंट की बात करते हैं तो Honor 6x में 8 मेगापिक्सल का कैमरा है और Moto g4 plus में 5 मेगापिक्सल का कैमरा है। तो कुछ मैंने इमेज के sample लिए हुए हैं, तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि किसकी क्वालिटी अच्छी है और किसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। सबसे पहले कैमरा ऑन करता हूँ, तो कैमरा में आप देख रहे होंगे, मैं आपको दिखा दूँ, आप देख रहे होंगे कैमरा दिख रहा होगा। कैमरे की क्वालिटी, अब मैंने कैमरा ओपन किया है दोनों का, ये इसमें 12 मेगापिक्सल पे है और इसमें 16 मेगापिक्सल पे है। कैमरे की क्वालिटी आप देख सकते हैं, आपके सामने है। तो कुछ मैंने इमेजेस लिए हैं दोस्तों, आइए मैं चल के आपको दिखा रहा हूँ, कुछ sample इमेजेस हैं।
ये इमेज है जो मैंने अभी लिया है, इसमें आप देख सकते हैं कि कलर क्वालिटी कैसी है और कलर कॉम्बिनेशन कैसा है। आपको दिख, मैं और नज़दीक कर देता हूँ। ये है moto g4 plus का है और ये है एक साइड में, लेफ़्ट साइड में है Honor 6x का है और Moto g4 plus है, ये राइट साइड में है। देख सकते हैं दोनों की पिक्चर क्वालिटी सही है, बट थोड़ा कलर कॉम्बिनेशन जो है इसमें कलर कॉम्बिनेशन जो है ये दोनों में सही है। फ़िलहाल natural colour Honor 6x में आ रहा है और डार्क कलर है थोड़ा Moto g4 plus में, देख रहे होंगे आप। तो <clears throat> और भी मैं इमेजेस लिए हूँ, ये फ्रंट कैमरे की इमेजेस है, ये फ्रंट कैमरा का इमेज है, सेल्फी कैमरा है, आप देख सकते हैं। इसमें Moto g4 plus में थोड़ा सा आ, कलर का जो है वो थोड़ा हल्का पीलापन आ रहा है और नेचुरल कलर इसमें आ रहा है Moto sorry Honor 6x में। तो आप देख सकते हैं दोनों का आ, अगर देखा जाए बेटर सेल्फी की बात की जाए तो दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा है। इसमें नेचुरल कलर आ रहा है, आप देख सकते हैं। और इसमें जो है Moto g4 plus में इसमें भी कलर, इसका डिटेलिंग काफ़ी अच्छा है, बट ये है कि थोड़ा सा आ, कलर का जो कॉम्बिनेशन है वो थोड़ा अलग है। दोनों में आप देख सकते हैं, दोनों को मैच करा के तो दोनों का कलर कॉम्बिनेशन अलग अलग है। ये सेल्फी है, सेल्फी नो डाउट दोनों में बहुत अच्छी है। सिक्स एक्स में आठ मेगापिक्सल का कैमरा है और इसमें है आपको मिलेगा पाँच मेगापिक्सल का camera five Moto G four plus में। और भी इमेजेस हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है इंडोर की इमेज है, ये भी दोनों इंडोर की इमेज है, दोनों इंडोर की इमेज है तो आपको दिख रहा होगा। इंडोर की इमेजेस काफ़ी अच्छी आई हैं दोनों में और थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा डिफरेंस है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी अच्छा है और देख सकते हैं बैक साइड में जो भी इमेज कलर आ रहे हैं, बैक साइड का कलर दिखा देता हूँ मैं आपको, ये देख सकते हैं। तो कैमरा के मामले में दोनों मोबाइल काफ़ी अच्छा है और सेल्फी दोनों की काफ़ी अच्छी है, कलर कॉम्बिनेशन भी दोनों का काफ़ी अच्छा है। और इसमें एक्चुअल में Moto g4 plus में पाँच मेगापिक्सल का कैमरा है और Honor 6x में आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, तो उसके अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। Moto G four G four plus भी का, का कैमरा भी काफ़ी अच्छा है, नो डाउट। अब आइए चल के और भी इमेजेस हैं, मैं दिखाता हूँ आपको।
ये देखिए ये जो कैमरे की क्वालिटी आप देख सकते हैं Moto G five G four plus में और ये Honor 6x में दोनों का कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हैं। ये जो थोड़ा सा Moto G five G four plus में हल, हल्का सा थोड़ा सा पीलापन आ गया है। आई थिंक ये फ्लैश की वजह से फ्लैश की वजह से थोड़ा सा हल्का सा पीलापन आ रहा है। और ये Honor 6x में आप देख रहे हैं नेचुरल कलर आपको मिलेगी। तो दोनों का कलर काफ़ी अच्छा है और दोनों की इमेज की डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी है, नो डाउट। ये 16 मेगापिक्सल का है, इसमें दो लेंस लगे हुए हैं, 12 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। तो इसकी भी क्लैरिटी काफ़ी अच्छी आ रही है और दोनों की कैमरे की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो आ, देखा जाए तो कैमरे के मामले में दोनों काफ़ी अच्छे हैं। और भी इमेजेस हैं मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये आउटडोर इमेजेस हैं, आप देख सकते हैं आउटडोर इमेजेस हैं। दोनों का कलर कॉम्बिनेशन और एक्चुअल में आप यहाँ पे एक्चुअल में आपको कलर दिखेगा, क्योंकि देखिए ये जो है और ये जो है moto g4 plus में देखिए, ये moto g4 plus है और ये Honor 6x है। इसमें देखिए और इसमें देखिए दोनों के कलर में काफ़ी फ़र्क है। ये थोड़ा लाइट में कलर में है और ये थोड़ा डार्क कलर में है। एक्चुअल में ये जो है 6x का ये रियल कलर है और Moto g4 plus का जो है ये डार्क कलर है। तो ये भी अच्छी है। डिटेलिंग देखी जाए दोनों की तो काफ़ी अच्छी डिटेलिंग आ रही है दोनों में, नो डाउट। बट ये है कि थोड़ा कलर का फ़र्क है। दोनों अच्छी जो अच्छा कैमरा है दोनों का। दोनों में कोई ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है, बस कलर का डिफरेंस है। बाकी क्लैरिटी काफ़ी अच्छी आ रही है दोनों की। और भी मैंने sample लिए हुए हैं, मैंने आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोनों की इमेजेस में काफ़ी फ़र्क है। इसमें देखिए इसका इमेज की क्लैरिटी देखिए, काफ़ी अच्छी क्लैरिटी आ रही है Honor 6x में। और ये मॉर्निंग के इमेजेस है, हालांकि ये इमेज इसमें नहीं है g4 plus में, बट इसमें आपको मैं दिखा दे रहा हूँ कि इसकी क्लैरिटी काफ़ी अच्छी आ रही है, डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी आ रही है।
ये इमेज देखिए आप, यहाँ पे एक्चुअल में आपको डिफरेंस दिखेगा। ये लो लाइट की इमेजेस हैं और इसमें आपको मैं दिखाऊंगा कि दोनों के कलर कॉम्बिनेशन में कितना डिफरेंस है। इसमें देखिए ये एक्चुअल में नेचुरल कलर है मिल रहा है आपको, और इसमें moto g4 plus में आप देख सकते हैं कि कैमरे की क्वालिटी कैसी है। आप दोनों में compare करेंगे तो विनर इसमें Honor 6x निकल रहा है। हालांकि डिटेलिंग इसमें भी काफ़ी अच्छी आ रही है और डिटेलिंग्स के मामले में अगर जूम करने के बाद जो डिटेलिंग दिख रही है वो जी फोर प्लस में काफ़ी अच्छा है, बट अगर कलर सिचुएशन और ब्राइटनेस ये सब देखा जाए तो Honor 6x जो है विनर है इन सब में। तो ये अपना दोनों का अलग-अलग फीचर्स हैं तो उसके अकॉर्डिंग है। और भी इमेजेस हैं मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, ये विदाउट फ्लैश का है, मैंने फ्लैश का यूज़ नहीं किया है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको एक्चुअल में जो कलर कॉम्बिनेशन है वो आपको दिखेगा। यहाँ पे देखिए ये जो Honor 6x है वो रियल कलर में आपको यहाँ पे दिख रही है और इसकी इमेज की जो क्लैरिटी है Honor 6x की यहाँ पे रियल कलर है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप थोड़ा डार्क कलर में आ रहा है। हालांकि डिटेलिंग दोनों की काफ़ी अच्छी है, बट यहाँ पे डार्क कलर आपको मिलेगा देखने को। देख लीजिए दोनों में कितना फ़र्क है। तो no doubt Honor 6x जो है ये इसका जो colour combination, situation, brightness, contrast all the very good, means इसने अच्छा जॉब किया है, अच्छा कैप्चर किया है, आप देख सकते हैं। और इसमें भी काफ़ी अच्छा कैमरा है इसका भी, लेकिन थोड़ा सा कलर के मामले में ये डाउन चल रही है, डार्क कलर आ रहा है इसमें, आप देख सकते हैं। और मैंने फ्लैश का यूज़ करके जो लिया है पिक, जो ये फ्लैश, ये दोनों मोबाइल के फ्लैश ऑन करके मैंने इमेज लिया है। अब इसमें आप देख सकते हैं इसका Honor 6x का फ्लैश काफ़ी अच्छा है और इसका भी काफ़ी अच्छा है, बट इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये हल्का हल्का पीलापन आ रहा है, आप देख सकते होंगे। ये नेचुरल कलर, ये ये नेचुरल कलर है और ये देखिए हल्का सा पीलापन आ रहा है। तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस है कलर का। हालांकि डिटेलिंग अगर बात की जाए कैमरे की तो दोनों का डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है और दोनों में अच्छी खासी डिटेलिंग मिल रही है। बस प्रॉब्लम ये है कि इसका जो जी फोर का कैमरा है इसमें थोड़ा डार्क कलर आ रहा है और थोड़ा हल्का पीलापन आ जा रहा है। और इसमें आप देख सकते हैं एकदम नेचुरल कलर दिखा रहा है Honor 6x में, प्योर नेचुरल कलर। तो दोस्तों ये रहा, मैंने कुछ इमेजेस लिए हैं, आपको मैं दिखा देता हूँ Honor 6x में।
ये जो है देख सकते हैं काफ़ी अच्छी इमेजेस हैं और ये डे लाइट में है, ये भी डे लाइट की इमेज है, काफ़ी अच्छी इमेज है, आप देख सकते हैं। ये भी डे लाइट की इमेज है। ये रूम के अंदर की इमेज है, इसमें भी कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। एक्चुअल में इसमें सिक्स एक्स में नेचुरल कलर आ रहा है। आप दोस्तों इसमें नेचुरल कलर आपको मिलेगा और कलर कॉम्बिनेशन जो है वो काफ़ी अच्छा है इसमें। इसमें भी कुछ आपको मैं दिखा दूँ, moto g4 plus में भी इमेजेस हैं कुछ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इमेज तो आपने देखा ही अभी, और भी सारी इमेजेस हैं। ये है आउटर की इमेज, आउटडोर की इमेज है, देख सकते हैं। इसमें भी काफ़ी अच्छा क्या डिटेलिंग आती है, आप देख सकते हैं। ये वीडियो कॉन लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा, वीडियो कॉन लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छी डिटेलिंग आ रही है। अब यही सेम इमेज मैं आपको दिखाता हूँ इसमें, क्योंकि वीडियो कॉन अगर देखा जाए तो आप देख सकते हैं इसमें भी वीडियो कॉन साफ दिख रहा है। मीन्स दोनों की डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है, बट थोड़ा सा कलर का फ़र्क है। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो मेरा ओपिनियन ये है कि Honor 6x विनर है, Honor G sorry Honor 6x winner है। जी फोर प्लस भी अच्छा कैमरा है। अब अगर आप विदाउट फ्लैश इमेज लेते हैं तो इसके अच्छे परफॉर्मेंस मिलेंगे। अगर विथ फ्लैश यूज, फ्लैश से यूज करके आप कैमरा से पिक्चर लेते हैं तो थोड़ा सा हल्का सा पीलापन आएगा। अगर आउटडोर की इमेज देखा जाए तो जी फोर प्लस की इमेजेस आपको अच्छी मिलेंगी आउटडोर में, इसमें भी आपको अच्छी मिलेंगी, बट इसमें थोड़ी डिटेलिंग की प्रॉब्लम है, डिटेलिंग आपको कम मिलेंगी, इसमें डिटेलिंग ज़्यादा मिलेगी जी फोर प्लस में। अगर सेल्फी की बात की जाए तो दोनों की सेल्फी के कैमरे काफ़ी अच्छे हैं और नो डाउट। तो दोस्तों आ, कैसा रहा ये वीडियो? दोस्तों अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करिएगा, और जो भी क्वेश्चन होंगे वो वीडियो के नीचे कमेंट में आप दे सकते हैं और मैं वहाँ पे मेंशन भी कर दूँगा। तो दोस्तों इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ऐसे ही कैमरे के review, मोबाइल के न्यूज़, जो भी टेक्निकल न्यूज़ हैं, टिक ट्रिप्स एंड टिक्स आपको मिलते रहेंगे। साथ में अगर अनबॉक्सिंग भी मैं आपको देता रहूँगा। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो देखने के लिए तहे दिल से शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।